हाय deled स्टूडेंट, क्या हाल चाल, कैसे आप लोग? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आप सभी के इस वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम फिर से एक बार थर्ड क्लास लेके आए हैं science UP deled 1st semester की, और इसमें हम Unit-5 देखेंगे। इससे पहले दो वीडियो में हमने Unit-1 और Unit-4 देखा था, ठीक वैसे ही वन शॉट होने वाला है। और इस एक वीडियो में Unit-5 से जितने भी सवाल आपके बन सकते हैं या बनने वाले हैं और पूरा आपका सिलेबस जो है यूनिट थ्री, Unit-5 का, वो हम कंप्लीट आज देखेंगे। तो यूनिट थ्री जो फाइव जो दोस्तों वो आपका क्या है, मोशन एंड फोर्सेस, गति एवं बल से रिलेटेड है। इसके जो टॉपिक्स आपसे पूछे गए हैं, जैसे कि मोशन या गति या बल क्या होता है, motions के नियम, गति के नियम, गति के समीकरण और गति के जो प्रकार होते हैं, जो टाइप्स ऑफ motions होते हैं, उसको हम देखेंगे। इसके अलावा जो आपके सिलेबस में है वो स्पीड, चाल जिसे कहते हैं, परिभाषा, सूत्र और मात्रक, यूनिट, फॉर्मूलाज एंड डेफिनेशंस हम देखेंगे। इसके अलावा है आपके यूनिट में Force यानी कि बल जिसे कहते हैं, पेशीय बल, गुरुत्वीय बल, चुंबकीय, विद्युत तथा घर्षण बल। These are all are the types of forces which will discuss we in this, uh, class. Okay, so बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। और सबसे पहले हम चलते हैं आपके पांचवें यूनिट का पहला पॉइंट, जो कि है दोस्तों motions और Force, गति एवं बल के बारे में। तो सबसे पहला एक सवाल आता है दोस्तों कि motions यानी कि गति की अवधारणा या कॉन्सेप्ट क्या होती है। गति कोई चीज़ कैसे हम कह सकते हैं कि ये motions में है। उससे पहले मैं अपने हर वीडियोस में कहता हूँ कि ये आपके सिलेबस में क्यों रखा गया है, क्योंकि कल को जब आप टीचर बन के स्कूल में जाएंगे तो आपसे बच्चे इसी तरीके के सवाल पूछेंगे, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से रिप्लाई करके उन्हें कन्विंस कर, उन्हें टॉपिक को, कॉन्सेप्ट को समझाना है। एक मिथ है दोस्तों हमारे मन में कि गति का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक चले जाना ही गति होता है, ठीक है। अगर मैं कह दूं कि ये मेरी फिंगर्स है और मैं इसको ऐसे ऐसे मूव करा रहा हूँ, तो क्या आप कहोगे कि इस फिंगर्स में मूवमेंट है, गति है, ये मोशन कर रहा है? बिल्कुल कहोगे, लेकिन फिर भी ये जो फिंगर है वो एक ही स्थान पे है, तो फिर ये गति कैसे कर रहा है? तो आप अपने बच्चों को समझाएंगे कि बच्चों गति का मतलब या मोशन का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि एक स्थान से दूसरे स्थान तक चले जाना। Motions का मतलब ये भी होता है कि उसकी जो करंट स्टेट है, करंट अवस्था है, उसमें चेंजेस हो जाना समय के साथ। देखिए वास्तव में जब किसी पिंड बॉडी की स्थिति समय के साथ बदलती है तो वो गतिमान अवस्था में होता है। जैसे ये फिंगर अभी यहाँ पे है, अगले सेकंड यहाँ हो गया, फिर यहाँ हो गया, आप देखेंगे समय के साथ इसकी स्थिति क्या होती है, बदलती हो जाती है, तो ये गतिमान यानी कि मोशन में कहलाता है। सिमिलरली कोई चलती हुई गाड़ी है जो अभी यहाँ है, एक मिनट के बाद कहीं और होगी, अगले मिनट कहीं और होगी, तो वो भी क्या है दोस्तों, मोशन में है। यानी कि अगर कोई वस्तु समय के साथ, समय के सापेक्ष उसकी स्थिति वैसे की वैसे ही रहती है, मतलब उसकी स्थिति नहीं बदलती, तो उसको हम कहते हैं विरामावस्था में, रेस्ट पोजीशन में है। जबकि अगर कोई वस्तु, कोई ऑब्जेक्ट, कोई पिंड, कोई मूव, कोई, अ, ऑब्जेक्ट्स अगर वो समय के साथ, समय के सापेक्ष विथ रेस्पेक्ट ऑफ टाइम अपनी अवस्था में, अपने स्टेट में चेंज कर रहा है, तो वो क्या होगा, मोशन कंडीशन में होगा, यानी कि गतिमान अवस्था में होगा।
अतः किसी पिंड की स्थिति में परिवर्तन को गति कहते हैं। समझ में आ गई? समय के साथ उसके पिंड में होने वाली परिवर्तन, उसकी अवस्था में होने वाले परिवर्तन को गति कहते हैं। इस तरीके से आप बच्चों को समझाएंगे। फिर आप बच्चों से कहेंगे कि आसपास देखो कि तुम्हारे सामने कौन-कौन सी ऐसी वस्तु हैं जो गतिमान अवस्था में है। पौधा देख लीजिए, पौधा हवा के साथ हिलता है, ठीक है, पौधा छोटा से बड़ा होता है, तो उसको भी हम कहते हैं कि पौधे के अंदर भी मोशन से गति है। चलता हुआ आदमी, बोलता हुआ इंसान, क्योंकि हमारे साथ चेहरा कभी ऐसे है कभी ऐसे है, तो ये क्या है भाई, स्थिर पोजीशन में नहीं है। वैसे ही आप बच्चों से पूछेंगे कौन कौन सी चीज़ें जो स्थिर अवस्था में, तो वो कहेगा दूर रखी हुई कुर्सी, वो स्थिर, वो खुद से नहीं हिल सकती, हाँ कोई उसको हटा दे तो वो अलग बात है। तो वो दूर रखी हुई कुर्सी और कहीं खड़ी हुई बाइक या कहीं खड़ी हुई साइकिल, खड़ी हुई की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जब वो चलती है तब वो गतिमान है, जब वो खड़ी है तो खड़ी है, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि गति के प्रकार, टाइप्स ऑफ। अब आप बच्चों से पूछेंगे कि motions आप देखोगे, कई motions होते हैं जो सीधी रेखा में चलते हैं, कुछ देखेंगे लट्टू वो घूमता भी है और नाचता भी है। आप एक पत्थर को रस्सी में बांध के अगर घुमाएंगे तो वो भी मोशन करता है। तो इसी तरीके से बच्चों के अंदर थोड़ी सी इच्छा, क्यूरियासिटी, थोड़ी सी जागरूकता, थोड़ी सी जानने की ललक पैदा करेंगे आप और बताएंगे कि गति के भी प्रकार होते हैं, कई तरीके से वस्तुएं गति करती है, पर उनके कई तरीके के टाइप्स होते हैं। पहला है दोस्तों रेखीय या स्थानांतरण यानी कि लीनियर और ट्रांसलेटरी motions. इसमें क्या होता है, जब भी कोई प्रोडक्ट, जब भी कोई वस्तु, जब भी कोई एक सीधी रेखा में गति करती है तो उसे हम दोस्तों रेखीय गति कहते हैं। स्थानांतरण गति को रेखीय गति भी कहते हैं। जब समतल पर रखे किसी पिंड को धक्का लगाते हैं तो वह एक सरल रेखा में गति करने लगती है तथा पिंड का प्रत्येक कण समान वेग से गति करता है। पिंड में होने वाली इस प्रकार की गति को स्थानांतरण गति यानी कि रेखीय गति कहते हैं। मतलब कोई भी वस्तु, कोई भी पिंड, कोई भी ऑब्जेक्ट एक सीधी रेखा में गति कर रही है। जैसे कार, ये चलती हुई लड़की एक सीधी रेखा में गति करती है। इसके अलावा जो प्रकार है वृत्तीय गति यानी कि सर्कुलर मोशन। अब सर्कुलर मोशन को जरा समझने की कोशिश करिएगा। सर्कुलर मोशन क्या होता है, गति करने वाली जो वस्तु होती है वो एक सर्कुलर पाथ पे गति करती है और गति करने का कारण यह है कि उस सर्कुलर पाथ के केंद्र द्वारा उस पर एक बल यानी कि एक Force लगाया जाता है। एक रस्सी में आप अगर कोई, अ, पत्थर या कोई, अ, ऑब्जेक्ट बांध के इसे घुमाएंगे तो वो रस्सी उस पत्थर पे क्या लगाती है, एक Force लगाती है, इसीलिए वो जो है वो सर्कुलर मोशन करता रहता है। तो जब कोई वृत्ताकार पथ पे होने वाली गति सर्कुलर ग-, motions कहलाती है। सूर्य के चारों ओर, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, ठीक है, क्या है भाई, वृत्ताकार पथ पर खिलौने, जो ट्रेन देखेंगे ट्रेन भी सर्कल में चलती रहती है, तो इसको क्या कहते हैं, वृत्ताकार गति कहते हैं। जब पिंड वृत्ताकार पथ पर एक समान चाल से चलता है तो उसे एक समान, जब भी ये मोशन करने वाला कांस्टेंट वेलोसिटी से, कांस्टेंट स्पीड से चलेगा तो उसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, उसको हम कहते हैं एक समान चाल यानी कि एक समान वृत्तीय गति। समझ में आ रही बात? नहीं समझ में आ रही है, चलो फिर से बताता हूँ।
जब कोई पिंड जो है सीधी रेखा में गति करेगी तो रेखीय गति, जब कोई पिंड या कोई ऑब्जेक्ट सर्कुलर मोशन में गति करेगी तो वो हो जाएगी सर्कुलर मोशन हो जाएगी। और अगर कभी भी रेखीय गति में एक कांस्टेंट स्पीड से, एक समान गति से जाएगी तो वो एक समान रेखीय गति। अगर उसके स्पीड में कम या ज़्यादा हो रहा है, जैसे पहले बहुत तेज़ गया, फिर कोई लड़का है बहुत तेज़ दौड़ा, फिर धीरे दौड़ा, फिर तेज़ दौड़ा, तो वो क्या होगी, एक समान गति हो जाएगी। सिमिलरली सर्कुलर मोशन में अगर एक ही स्पीड से घुमा रहे हो आप तो वो एक समान सर्कुलर मोशन हो जाएगा। कभी रुक के कभी धीरे, तो वो क्या हो जाएगा, वो, वो असमान, ठीक है, वो असमान सर्कुलर मोशन हो जाएगा, ठीक है। असमान का मतलब एक होता है यूनिफॉर्म, एक नॉन यूनिफॉर्म। यूनिफॉर्म मतलब एक समान, नॉन यूनिफॉर्म मतलब एक समान नहीं। आप इससे एग्जाम्पल्स देखेंगे तो एक बच्चा जैसे घुमा रहा है, ठीक है, कितना प्यारा बच्चा है, और सूरज की ओर गति करता पृथ्वी, तो ये सर्कुलर मोशन हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ और इसको समझ जाइएगा, घूर्णन गति क्या होता है। घूर्णन गति वो होता है जिसको जब कोई ऑब्जेक्ट अपने एक एक्सिस, जैसे मान लीजिए सर्कुलर, इसमें देखिए लट्टू है दोस्तों, लट्टू में एक वो लगा है कील, उस कील पे वो वो घूम रहा है। पंखा देखिए, पंखे में भी एक, एक लकड़ी लगी है, उसके चारों ओर वो घूम रहा है, ठीक है। झूला देखिए, झूले में भी वो कील के चारों तरफ घूम रहा है, जैसे एक इस तरीके का इंसान। तो इस तरीके की गति को हम क्या कहते हैं दोस्तों, रोटेशनल मोशन यानी कि घूर्णन गति कहेंगे। अब सर कहोगे वृत्तीय गति भी तो ये थी, वृत्तीय गति में क्या था, केंद्र उसके ऊपर बल लगा रहा था, इसमें क्या है, वो उसी के साथ घूम रहा है, ठीक है, उसी अक्ष पे घूम रहा है, उसी एक्सिस पे घूम रहा है, ये थोड़ा सा फर्क है। तो यदि कोई पिंड स्थिर अक्ष पर घूर्णन करता है, एक स्थिर उसकी जो वो है ना लट्टू, लट्टू की वो कील, उसी के ऊपर ऐसे ऐसे घूम रहा है, उसको लेके घूम रहा है, ठीक है, होने वाली इस गति को हम घूर्णन गति कहते हैं। जब पिंड घूर्णन गति करता है तो उसे स्थानांतरण गति नहीं होती है, और जब कोई वस्तु चक्रीय अवस्था में घूमती है तो उसे घूर्णन गति कहते हैं। छत के पंखे की गति, चक्की के आटे की गति आदि घूर्णन गति के उदाहरण है। समझ में आ गए? कोई भी ऑब्जेक्ट है उसके एक्सिस, उसमें एक एक्सिस मतलब एक अक्ष है, एक लाइन है, उसी के ऊपर वो क्या कर रही है, गति कर रही है, तो हो गया घूर्णन गति यानी कि रोटेशनल मोशन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों वाइब्रेशन मोशन यानी कि दोलन गति। इसमें क्या है, आप अपने हाथों में एक ऐसे वो रबड़ लीजिए या धागा लीजिए, उसको खींच के उसको ऐसे हिला के छोड़ दीजिए, तो वो क्या होगा, वो कंपन करने लगेगा, वाइब्रेट करने लगेगा। तो इस तरीके की गति। उसमें क्या होता है दोस्तों, उसमें एक पर्टिकुलर लाइन के दोनों तरफ ऊपर नीचे गति होती है। दो बिंदुओं के मध्य सरल रेखा में गति दोलन गति कहते हैं, जैसे झूला झूलता हुआ बालक, ठीक है, आगे पीछे करते, एक समान वर्तुल गति करता पिंड की गति आवर्त होती। दोलन, दोलन थोड़ा सा लिखना, क्योंकि इस स्थिति में पिंड अपनी मध्य स्थिति आगे पीछे गति नहीं करता। दोलन गति आवर्ती गति का ही रूप है, आवर्त गति का ही रूप है, मतलब पीरियोडिक का ही रूप है। लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर यह है कि हम क्या करते हैं भाई, मतलब एक फिक्स पॉइंट, इतना बस बच्चों को समझाना है कि जब एक फिक्स पॉइंट के ऊपर नीचे गति करता है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगी, वाइब्रेशन मोशन हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं कि आप एक वो लीजिए, एक स्प्रिंग लेके छोड़ दीजिए, ठीक है, या फिर एक ऐसी पतली लकड़ी लीजिए जो थोड़े से बेंड होती हो स्टील वाली, उस पर मारिए, वो थोड़ा सा हिल लेगा, ठीक है, या फिर कोई छड़ी या फिर कोई रॉड लगा होता है, रॉड, रॉड पे मारिए तो वो वहाँ पे वाइब्रेट करते हुए मोशंस करता है। तो ये हो गई दोलन गति।
प्रो, प्रोजेक्टाइल मोशन यानी कि प्रपेक्ष गति, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब सबसे बेस्ट एग्जांपल ये है ना कि जब आप पौधों में सुबह सुबह पानी डालते हैं ना वो पाइप के द्वारा, तो उसकी पाइप से निकलने वाले पानी का मोशन देखिए, वो ऊपर जाके एक परवलयकार यानी कि एक प्रोजेक्टाइल कर्व बनाता है। इसी प्रकार की गति को हम क्या कहते हैं? प्रपेक्ष गति यानी प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं। इसके और एग्जाम्पल लीजिए, जो जब बैट्समैन क्रिकेट में से शॉट मारता है तो बॉल ऊपर जाता है, फिर एक प्रोजेक्ट बनाते हुए ज़मीन पे गिर जाता है। इस तरीके के मोशंस को क्या कहते हैं? जैसे बंदूक में ऊपर से गोली मारिए या गुलेल से मारिए तो वो ऊपर, या फुटबॉल से मारिए या भाला फेंकिए, नीरज चोपड़ा ने देखा भाला फेंका था तो वो ऊपर गया फिर जाके ऐसे कर्व बना के आता है। तो इस प्रकार की गति को क्या कहते हैं? प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं, प्रपेक्ष। जब किसी पिंड कुछ प्रारंभिक वेग देकर फेंका जाता है तो गुरुत्वीय बल के प्रभाव में परवलयकार पथ पर गति करने लगता है। परवलयकार पथ में होने वाली इस गति को प्रपेक्ष गति या प्रोजेक्टाइल कहते हैं। किसी खिलाड़ी द्वारा फेंकी गई गेंद की गति, बंदूक से छोड़ी गई गोली आदि प्रपेक्ष की गति है। और बास्केटबॉल भी जो बास्केट कहते हैं, तो इस तरह की गति को क्या कहते हैं? प्रोजेक्टाइल मोशन यानी कि प्रपेक्ष गति कहते हैं। देखो कहीं दिक्कत हो तो कमेंट में बताना, मैं फिर से उसको एक्सप्लेन करूंगा। रोलिंग मोशन दोस्तों मतलब लुढ़कने वाली गति, ठीक है। अब ये तो भाई बस डब्बे लीजिए, रोल करा दीजिए, ठीक है। तो इस तरह की गति क्या कहते हैं? जब कोई पिंड तल पर लुढ़कता हुआ उस लुढ़कता है तो उसमें होने वाली गति को लुढ़कन यानी रोलिंग मोशन कहते हैं। लुढ़कने गति करते पिंड में स्थानांतर गति एवं पूर्ण गति दोनों एक साथ होते हैं। इसमें क्या होता है ना, वो जो प्रोजेक्ट जो ऑब्जेक्ट है ना वो रोल होता हुआ खुद भी रोटेट होता है और वो आगे भी बढ़ता जाता है। तो इसमें दोनों प्रकार की गति होती रहती है, ठीक है। समझ में आ गया? बस देखिए, इसलिए आपको रखा गया कि आप बच्चों को समझाएं, बच्चों से बात करें, उसके अंदर और नई नई चीज़ें जानने की कोशिश करें, थोड़ा साइंस से उसको रिलेट करें, ठीक है। आवर्ती गति, पीरियोडिक मोशंस और वाइब्रेशन मोशन दोनों में काफ़ी सिमिलर है। ये भी क्या करता है भाई, एक पर्टिकुलर पिंड के दोनों तरफ घूमता रहता है, ठीक है। तो जब कोई पिंड नियमित समय अंतराल के पश्चात अपनी गति को दोहराता है तो होने वाली गति को आवर्ती या पीरियोडिक मोशन कहते हैं। आपने पेंडुलम घड़ी देखा है क्या? घड़ी टन से बस इधर उधर घूमता रहता है, या फिर झूला देख लीजिए, ठीक है। तो इस तरह की गति को क्या कहते हैं? क्योंकि नियमित समय के बाद अपने पॉइंट से दोहराता है, एक बार जाएगा फिर आएगा, फिर जाएगा फिर आएगा, तो इस तरह की गति को क्या कहेंगे? पीरियोडिक मोशन। झूला भी इसका एक एग्जाम्पल हो सकता है। एक समान वर्तुल गति, सरल लोलक की गति, एक समान वर्तुल सरक लोलक, वही मतलब पेंडुलम घड़ी की बात की जा रही है। झूला झूलते बालक की गति, स्प्रिंग को खींच के भी छोड़ दीजिए तो वो अपने समय पे ऐसे होता रहता है। तो इस तरह की गति को क्या कहते हैं? पीरियोडिक गति कहते हैं। समझ में आ रहा है? देखिए बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, बच्चों को आपको क्या समझाना है कि मोशंस क्या होता है, गति क्या होती है, ठीक है। गति कितने प्रकार के होते हैं, तो आपने बताया गति क्या होती है भाई, जो समय के साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन कर दे, जो खुद की स्थिति को समय के साथ बदल दे, तो वो गतिमान होती है, वो वस्तु क्या करती है, गति कहलाती है। ठीक वैसे गति के आपने कुछ प्रकार बता दिए, बच्चा इसमें से खुश हो जाएगा और बच्चे को कहेंगे जाओ देखो कौन किस प्रकार की गति कर रहा है, लिख के ले आओ। चलिए अब यहाँ से एक सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट आता है, न्यूटन के गति विषयक नियम, ये आपको समझना है। मुझे लगता है कि कक्षा एक से पाँच तक जब आप बच्चों को पढ़ाने जाएंगे deled के बाद से, तो वहाँ पे काम आएगा, लेकिन वहाँ पे काम नहीं आएगा, आपको जानने के लिए बहुत ज़रूरी है।
इसीलिए UP deled के इस यूनिट में ये आपका सिलेबस का हिस्सा है। न्यूटन ने गति के कुछ नियम दिए, तीन नियम दिए दोस्तों, प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम। प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं, दूसरे को संवेग का नियम भी कहते हैं, तीसरे को क्रिया प्रतिक्रिया का भी नियम कहते हैं। वन बाई वन इसको देख लेते हैं, फिर मज़ा आएगा समझने में। देखिए, बहुत ही सिंपल सी बात न्यूटन ने कही थी। न्यूटन ने कहा था कि प्रथम नियम में क्या कहा था, कोई भी ऑब्जेक्ट मान लीजिए अगर मोशन कर रहा है, गति कर रहा है, तो वह तब तक गति करता रहेगा। एक अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है, गतिमान है, गति में है, मोमेंट में, तो वह तब तक करता रहेगा जब तक आप उस पर एक एक्सटर्नल Force यानी कि बाह्य बल ना लगा दें। या अगर कोई वस्तु विराम अवस्था में है, रेस्ट पोजीशन में, वो तब तक रेस्ट पोजीशन में ही रहेगा जब तक आप उस पर एक्सटर्नल Force ना लगा दें। कहने का मतलब है, न्यूटन ने कहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी स्थिति, चाहे वो विरामावस्था में हो चाहे गतिमान अवस्था में हो, तब तक नहीं बदलेगी जब तक आप उस पर एक्सटर्नल Force ना लगा दें। थोड़ी सी इंग्लिश में बात करें तो कोई भी ऑब्जेक्ट तब तक अपने सेम पोजीशन में रहेगी, either in rest position और in a motion position, until and unless you will applied a external force on that. तो जब तक आप एक्सटर्नल Force नहीं लगाओ वो इसी अवस्था में रहेगी। कहने का मतलब क्या, कोई कुर्सी है तब तक कुर्सी वैसे ही पड़ी रहेगी जब तक आप उस पर एक्सटर्नल Force एक लात ना मार रहे, लात मारते ही वो उड़ जाएगा। कोई साइकिल है, उसको एक बार साइकिल चला के छोड़ दीजिए, वो रुकेगा ही नहीं भैया। लखनऊ में चला के छोड़ा वो दिल्ली पहुंच जाएगा, रुकेगा ही नहीं जब तक उस पर एक्सटर्नल Force ना लगाया जाए। फिर बच्चा आपसे पूछेगा सर या मैडम, तो फिर हम साइकिल चलाते हैं तो कुछ देर के बाद रुक क्यों जाता है? तो बच्चा इसलिए रुक जाता है क्योंकि रोड और पहिए के बीच एक घर्षण बल काम करता है। अगर वो घर्षण बल ना काम करे, बिल्कुल चिकनी सतह रहे, बिल्कुल जीरो हो जाए, एक बार उसको चला के छोड़ दो, लखनऊ से सीधे दिल्ली पहुंचोगे, लेकिन दिल्ली में भी जाकर नहीं रुक पाओगे जब तक एक्सटर्नल Force नहीं लगाओगे, ठीक है। तो कोई भी वस्तु, न्यूटन ने कहा, कोई भी वस्तु अगर मोशन में है, गतिमान में है, तो अब तक उस पर बनी रहेगी जब तक आप उस पर एक्सटर्नल Force नहीं लगाएंगे। समझ में आ रही बात? लेकिन ये भी बात है, अगर उस पर घर्षण नहीं रहेगा, फ्रिक्शन Force नहीं रहेगा, तो वो पहिया घूम भी तो नहीं पाएगा, वो वहीं पे फिसल जाएगा, आगे ही नहीं बढ़ेगा। कहने का मतलब है दोस्तों कि कोई भी, मतलब न्यूटन ने फर्स्ट नियम में यही कहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहेगी, अगर मोशन में है तो मोशन में रहेगी, जब तक उस पर एक्सटर्नल Force ना लगाया जाए, ठीक है। ये बात कही गई थी। ये आपका कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दूसरा, ठीक है। दूसरे पे थोड़ा सा समझना पड़ेगा, इसलिए पहले हम तीसरे को बात कर लेते हैं। तीसरे नियम में क्या कहा था कि हर क्रिया के प्रति, हर क्रिया के, के विपरीत और समान एक प्रतिक्रिया होती है। कैसे मतलब, जैसे मान लीजिए कोई Force अगर आप लगा रहे हैं ना, तो उस Force के समान ही, उस Force के इक्वल ही ऑपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन Force काम करता है। कैसे? जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, आपके पास एक हथौड़ा है, ठीक है, किसी के सर, सर पे नहीं, किसी के पत्थर पे मारिए, आप पत्थर पे मारेंगे ना तो वो हथौड़ा पीछे की तरफ आएगा। आपने एक एक्सटर्नल Force लगाया, उस पर आपने एक बल लगाया, तो वहाँ से एक दोबारा विपरीत प्रतिक्रिया बल लगी उस हैमर पे, उस हथौड़े पे। दूसरा देखिए दोस्तों, आप बस यूँ समझिए कि जैसे आप नाव, कोई बंदा नाव पे खड़ा होकर आगे की तरफ कूदेगा तो नाव भी पीछे की तरफ जाएगी, कोई बंदा बंदूक चलाएगा तो गोली जब निकलेगी तो उसका बंदूक भी पीछे की तरफ होगा। तो यही क्या है भाई, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है। अगर आप किसी पे Force लगा रहे हैं, किसी पे बल लगा रहे हैं, तो जब आप बल लगा रहे हैं तो ठीक विपरीत दिशा में समान मात्रा में एक बल लगता है, जिसे हम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं, जिसे विपरीत दिशा में। तो यही न्यूटन का तीसरा नियम है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको दिखा देता हूँ। बंदूक से निकलेगी गोली तो बंदूक भी पीछे की तरफ झटका होगा, ठीक है। आप किसी को मुक्का मारेंगे तो उसको भी चोट लगेगी, तो आपके हाथ को भी चोट लगेगी। तीसरा दोस्तों, नाव पे अगर ये नाव से कूद रहा है तो ये पीछे की तरफ जाएगा तो ये भी क्या होगा, इस ये आगे की तरफ कूदेगा तो ये भी क्या होगा, पीछे की तरफ। तो क्रिया प्रतिक्रिया का नियम आप समझ लीजिए, जैसे हथौड़े से मारिए तो हथौड़ा भी पीछे की तरफ आता है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। चलिए अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं दूसरे नियम को, ठीक है। दूसरा नियम क्या है, इसको समझने से पहले एक आपको शब्द समझना पड़ेगा, वो है संवेग परिवर्तन। ये क्या होता है, संवेग क्या होता है। अब यहाँ पे देखिए, अगर मैं आपको 10 की स्पीड से एक बॉल से मारूं तो आपको चोट लगेगी कि नहीं लगेगी। जैसे क्रिकेट बॉल देखते हैं, जो बॉलर होते हैं ना वो बहुत फास्ट फेंकते हैं, जो फास्टर होते हैं 135, 140, 150 फेंकते हैं, जो स्पिनर होते हैं 80-90 फेंकते हैं, मीडियम, जो मीडियम फास्टर होते हैं वो 135, तो वो 80 की स्पीड से बॉल फेंकते हैं। अगर मैं आपको 10 की स्पीड से बॉल मारूँ तो क्या आपको चोट लगेगी? अच्छा मान लीजिए वही बॉल बहुत ज़्यादा भारी हो, एकदम गोला हो, एकदम भारी हो, उससे मार दूँ तो फिर चोट लगेगी। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, अगर मैं मान लीजिए जो छोटी वाली गाड़ी होती है ना, गाड़ी, छोटी वाली गाड़ी को मैं आपको 10 के स्पीड, 10 के नहीं, छोटी वाली गाड़ी को मैं 30 के स्पीड से आपके बॉडी में टच करा रहा हूँ, लड़ा रहा हूँ, तो क्या होगा, आपको चोट लगेगी? नहीं लगेगी। अच्छा वही 30 की स्पीड से मैं बड़ा ट्रक लेके मार दूँ तो फिर तो चोट लगेगी। तो कहने का भाई चोट क्या, फिर तो इंसान दुनिया से निकल जाएगा। कहने का मतलब यह है दोस्तों कि गति यानी कि motions, वेलोसिटी और मास मतलब द्रव्यमान के बीच में एक संबंध होता है, ठीक है, और इसी का प्रोडक्ट, इसी का गुणनफल संवेग कहलाता है। अब इसको जरा और समझिए, संवेग किसे कहते हैं भाई? जो भी किसी वस्तु का, का मास है, किसी वस्तु का जो द्रव्यमान है ना, कितना उस, कितना वजन है उसका और उसके वेलोसिटी कितने स्पीड से चल रहा है, इसी के गुणनफल को, इसी के प्रोडक्ट को हम संवेग कहते हैं। अब आइए यहाँ पे न्यूटन ने अपने सेकंड इक्वेशंस में, सेकंड नियम में, सेकंड लॉ में क्या कहा था कि किसी भी पिंड के संवेग परिवर्तन की दर उस आरोपित बल के समानुपाती होती है तथा बल की दिशा में कार्यान्वित होती है। इसे बल का सूत्र व्युत्पन्न किया जा सकता है। यहाँ पे इसका फॉर्मूला होता है F is equals to M A, ठीक है, एम ए। न्यूटन ने कहा था कि किसी भी, मतलब जो Force लगता है ना, वो उसके संवेग परिवर्तन के दर के, के समानुपाती होता है। मतलब समानुपाती और व्युत्क्रमानुपाती को समझ लाइए, ठीक है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल इसको कहते हैं। मतलब जैसे मान लीजिए जितना उसका संवेग ज़्यादा होगा उस पर उसने फो, ज़्यादा Force लगेगा, उसका संवेग उसका मोमेंटम जितना कम होगा उसका Force उतना कम लगेगा। सिंपल सी बात है, वेलोसिटी कह लीजिए या फिर उसका वेट कह लीजिए। वेट दोस्तों जितना ज़्यादा होगा, वेट जितना ज़्यादा होगा किसी ऑब्जेक्ट का और वेलोसिटी भी हो तो वो ज़्यादा Force लगाएगा, और वेट अगर कम होगा तो वो कम Force लगाएगा। कहने का मतलब यही था। और यहाँ से एक Force का फॉर्मूला होता है F is equals to M A, जहाँ पे एम जो होता है दोस्तों मास होता है और ए जो होता है एसेलरेशन होता है, यानी कि त्वरण होता है, ठीक है। बस यहाँ पे आपको समझना है, आपको बहुत ज़्यादा डीप इसको न्यूमेरिकल नहीं, बस समझना है आपको। चलिए I hope कि यहाँ तक आप समझ गए होंगे। इसी हिसाब से तीन इक्वेशंस दिए गए थे न्यूटन के द्वारा, v is equals to U plus A T. आपके इस यूनिट में बहुत न्यूमेरिकल नहीं है, बट आपको जस्ट इसको याद करना पड़ेगा। S is equals to U T plus half A T square, V square is equals to U square plus two A S. ये न्यूटन ने तीन इक्वेशन दिए थे, मोशन के इक्वेशन दिए थे, ठीक है। ये मोस्टली दोस्तों क्लास नाइन्थ में आप आएंगे तो क्लास नाइन्थ में इसका बहुत ही ज़्यादा यूज़, ओह दिल बन गया, वाह। तो क्लास नाइन्थ में इसका बहुत ही ज़्यादा यूज़ है। चलिए अब हम आते हैं एक और Force की तरफ, वो है दोस्तों ग्रेविटेशनल Force, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब बस यूँ समझिए कि हमेशा दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, दो ऑब्जेक्ट के बीच हमेशा एक Force काम करता है। ये, ये, ये चीज़ें कब आई? कोई भी प्रोडक्ट आप हवा में फेंकते हैं तो वो ज़मीन पे ही क्यों गिर जाता है? तो कई बार पुराने जो शिक्षा शास्त्री थे, जो पुराने जो वैज्ञानिक कह लीजिए, उन्होंने भी माना था कि पृथ्वी के अंदर एक ऐसा Force है, एक ऐसा बल है जो वस्तु को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। चलिए देखते हैं इसको। पदार्थों द्वारा एक दूसरे को आकर्षित होने की प्रवृत्ति है। गुरुत्वाकर्षण के बारे में पहली बार गणितीय सूत्र देने की कोशिश न्यूटन ने की गई थी और आश्चर्यजनक रूप में ये सही था। उन्होंने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत का प्रतिपादन किया, न्यूटन ने किया, ठीक है। न्यूटन के सिद्धांत के बाद आइंस्टीन जो थे, इन्होंने इस पर क्या किया, काम किया और इसको बदला। बहुत कम लोग जानते हैं कि इसके पूर्व ग्रीक, भारत और इस्लामी महान पंडित अरस्तु, याद रखिए अरस्तु, ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य और अल बेरूनी, इन सभी लोगों ने पहले भी माना था कि किसी प्रकार की एक शक्ति ही वस्तु को पृथ्वी की ओर चिपकाए रखती है। सबने कहा था, बहुत पहले ही कहा था कि किसी प्रकार की शक्ति है जो पृथ्वी पर वस्तुओं को चिपकाए रखती है, हम खड़े हो पाते हैं, ठीक है। बहरहाल आधुनिक युग में दोस्तों न्यूटन को माना जाता है कि उन्होंने इसका ग्रेविटी का, ग्रेविटेशनल Force, गुरुत्वाकर्षण बल का प्रतिपादन किया, खोज किया था, ठीक है। इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि, कि प्रत्येक कण एक दूसरे कण को अपनी ओर आकर्षित करता है, ठीक है। दो कणों के बीच कार्य, कार्य करने वाले आकर्षण बल उन कणों के संहितियों के गुणनफल के प्रत्यक्ष समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। इसको यहाँ पे समझिए।
दो, दो आपका ऑब्जेक्ट है, दो आपका, एक एम वन हो गया, एक टू, तो ये दोनों एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे। इनके बीच का जो Force लगेगा ना, वो इनके बीच, इनके मास का, इनके द्रव्यमान के समानुपाती और इनके बीच की दूरी का व्युत्क्रमानुपाती। कहने का मतलब मास जितना ज़्यादा होगा Force उतना ज़्यादा होगा, और इसकी डिस्टेंस जितनी कम होगी Force उतना ज़्यादा होगा। समझ में आ रही बात? मतलब F जो है दोस्तों, एफ एम वन और एम टू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब मास यानी कि इनका जो वजन है वो जितना ज़्यादा होगा Force उतना ज़्यादा लगेगा, और F जो है दोस्तों वो इनके बीच लगने वाले डिस्टेंस के इन्वर्सली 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 प्रोपोर्शनल होता है। मतलब दूरी जितनी ज़्यादा होगी Force कम लगेगा, दूरी जितनी कम लगी Force ज़्यादा लगेगा। ये आइजैक न्यूटन ने कहा था। तो यहाँ से एक फॉर्मूला आ गया, F one M two equals to G M one M two upon R square. G क्या है भाई, एक कांस्टेंट वैल्यू है जिसकी वैल्यू हमेशा समान रहती है। तो बस आपको गुरुत्वाकर्षण में बस इतना समझना है कि हमेशा दो दो ऑब्जेक्ट्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं और जिनके Force का ये फॉर्मूला है, राइट। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है आपके syllabus में, वो है स्पीड के बारे में, जिसे हम हिंदी में कहते हैं चाल, स्पीड। स्पीड क्या होता है दोस्तों, कभी भी आप देखेंगे, अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने कोई प्रोडक्ट, जैसे आम मान लीजिए, आम आपने कितना खरीदा, आप बताओगे कि दो किलो, चार किलो, पाँच के जी, के जी में बताओगे, किलोग्राम में बताओगे। कपड़ा पूछ पूछें तो दस मीटर, पाँच मीटर, मीटर में बताओगे। अगर किसी से भी आप स्पीड पूछोगे कि कौन से स्पीड में है, तो हमेशा कहेगा कि दस किलोमीटर पर आवर्स, दस किलोमीटर प्रति घंटा, या फिर बीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो जब भी आप स्पीड बताओगे, हमेशा दो चीज़ें होती हैं, एक तो डिस्टेंस होता है और दूसरा समय होता है। समझ में आ गया कि प्रति एक घंटे में कितना गया, ये उसकी स्पीड हो जाती है, ठीक है। तो जो चाल होता है दोस्तों, वो कितने समय में, कितने समय में कितनी दूरी तय करी, इस चीज़ को हमें डोनेट करता है। चाल क्या है दोस्तों, किसी वस्तु की औसत चाल उस वस्तु द्वारा चली गई कुल दूरी में लगने वाले समय से विभाजित करने पर प्राप्त भागफल का मान होता है। चाल का मतलब, सॉरी, स्पीड का मतलब क्या होता है दोस्तों, स्पीड कि कितने समय में कोई प्रोडक्ट कितना दूर चला, कोई ऑब्जेक्ट कितना दूर चला, इसको हम स्पीड कहते हैं। और एवरेज स्पीड किसको कहते हैं, मान लीजिए कोई, आ, कोई गाड़ी है, वो एक किलोमीटर गई दस की, दस की स्पीड से, ठीक है, एक किलोमीटर जाने में उसे दस मिनट लगा, फिर अगले दो किलोमीटर जाने में उसको पंद्रह मिनट लगा, फिर अगले तीन किलोमीटर जाने में उसको वो बीस मिनट लगा। तो एवरेज स्पीड कितना होगा, टोटल कितना समय लगा, टोटल कितना समय लगा, टोटल मान लीजिए यहाँ पे लगा तीस, थर्टी फाइव मिनट्स लगा, ठीक है। कितना, कितने देर चली, एक दो एक तीन तीन छः, तीन तीन छः, तो छः, तो इसको अगर आप डिवाइड करेंगे तो ये इसकी क्या हो जाएगी, एवरेज स्पीड हो जाएगी। मतलब एवरेज स्पीड औसत चाल क्या होती है, टोटल कितना समय चला, टोटल कितनी दूरी चली, इसको आपस में डिवाइड कर देंगे तो उसकी एवरेज स्पीड। पहले ऊपर क्या रखेंगे, ऊपर हम डिस्टेंस लिखेंगे, नीचे उसकी समय लिखेंगे, तो यहाँ से एवरेज स्पीड निकल जाएगा। तो किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में चली गई दूरी को चाल कहते हैं।
एकांक समय मतलब निश्चित एक, एक सेकंड कह लीजिए या एक मिनट कह लीजिए। तो किसी भी वस्तु की एकांक समय में, मान लीजिए किसी वस्तु का अगर आप चाल घंटे में निकाल रहे हैं तो एक घंटे में वो वस्तु जितना किलोमीटर चली है औसत, औसतन वो उसकी स्पीड हो जाएगी। सेकंड की बात करेंगे तो एक सेकंड में कोई प्रोडक्ट कितना दूर चली है वो उसकी स्पीड हो जाएगी सेकंड में, ठीक है। बात समझ में, बात समझ में। चलिए कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं, एक गाड़ी है वो डिस्टेंस चल रही है, तो कितना डिस्टेंस चली और कितना समय लगा, इसी को आप डिवाइड कर दीजिए, इसी का रेशियो यानी कि इसी का अनुपात निकाल लीजिए तो वो आपका चाल हो जाएगा। तो चाल को अगर आप सिंपली परिभाषित करना चाहेंगे तो speed is nothing but the ratio of distance and time. चाल क्या है भाई? दूरी और समय के अनुपात को हम चाल कहते हैं। समझ में आ गई बात, स्पीड कहते हैं। मात्रा क्या होता है भाई? मीटर पर सेकेंड, ठीक है। चलिए यहाँ से आप स्पीड को समझ गए। Average speed, total distance covered, total time taken, औसत चाल यहाँ से आपको इस तरीके से निकल जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट आपके इस यूनिट का, इस चैप्टर का, वो है दोस्तों Force. बल क्या होता है, ताकत मत समझिए, बल, Force, आप जो बल लगाते हैं, इसका मतलब क्या होता है। देखिए मान लीजिए मेरे सामने दीवार खड़ा है, ठीक है, इसको मैं धक्का दे रहा हूँ, ठीक है। दो वस्तु हो सकती है, एक तो मैं इतना धक्का दूं, इतना Force लगाऊं कि दीवार गिर जाए, दूसरा मैं कोशिश तो कर रहा हूँ गिराने का, वो मैं एक बल तो लगा रहा हूँ, ठीक है। तो बल क्या है भाई? बल वह कारण है जो किसी वस्तु को विरामावस्था या एक सीधे गत्यवस्था में परिवर्तन लाए या लाने का प्रयत्न करे। कोई मान लीजिए दीवार है, वो रुकी हुई है, मैं, मैं Force लगा रहा हूँ कि वो ढकेल जाए, मतलब निकल जाए, उसकी स्थिति में चेंज करने की कर दिया या करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वो क्या हो जाएगा, बल हो जाएगा। और न्यूटन ने अपने सेकंड, अ, सेकंड में यही कहा था, ठीक है। तो बल, बल वह कारक है, वो कारण है जो किसी भी वस्तु के स्थिति में परिवर्तन करता है या परिवर्तन करने की कोशिश करे, उसे हम बल कहते हैं। ये फॉर्मूला आप देख लीजिएगा, अक्सर आपसे यहाँ से पूछता है। अब Force दोस्तों कई प्रकार के होते हैं, कैसे होते हैं? एक चुंबकीय बल, मैग्नेट Force, गुरुत्वाकर्षण बल, नाभिकीय बल, पेशीय बल, विद्युत बल और घर्षण बल। इंग्लिश में बात करें तो magnetic force, gravitational force, nuclear force, muscular force, electrical force और फ्रिक्शनल Force. इसी चीज़ को देख लीजिए और बस यहाँ से आपका समाप्त हो जाएगा। फिर हम कुछ आपके क्वेश्चंस देख लेंगे कि इस यूनिट से कितने क्वेश्चंस बन सकते हैं, फिर इस वीडियो को हम समाप्त कर देंगे। चुंबकीय बल का मतलब क्या होता है भाई? कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसके अंदर ये क्वालिटी होती है कि वो दूसरों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लें, जैसे चुंबक हो गया, लोहा हो गया, ये दूसरों क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर लेते हैं। कुछ विशेष प्रकार की वस्तुओं अथवा पिंडों में एक अणु एवं परमाणुओं के परस्पर आबद्ध अथवा मिलाए रखने वाले बल पाए जाते हैं, ठीक है। इस बल को चुंबकीय बल का नाम दिया जाता है। चुंबकीय बल लौह वस्तुओं पर अधिक सक्रिय होता है, ठीक है। तो ये एक चुंबक होता है, इसके अंदर ये क्वालिटी होती है कि वो कुछ कुछ प्रोडक्ट को, कुछ वस्तुओं को अपने पास चिपकाए रखता है, उस बल को हम चुंबकीय बल कहते हैं।
गुरुत्वाकर्षण बल वह बल, वह शक्ति, वह ताकत जिससे पृथ्वी हर एक वस्तु को अपनी तरफ खींच लेती है। पृथ्वी अपने चारों ओर विद्यमान वस्तु एवं सभी प्रकार के सक्रिय निष्क्रिय पिंडों पर बल प्रभाव रखती है। यह बल चारों ओर की वस्तुओं को आकर्षित करता है। कोई भी हवा में फेंकिए तो वो जमीन पे आके, इसे गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं। जब कोई वस्तु नीचे गिरता है तो उस पर पृथ्वी गुरुत्वाकर्षण बल डालती है। ठीक है, समझ गया, बच्चों को समझा देंगे। ठीक है, कोई बच्चा पूछ दे कि कोई भी वस्तु हवा में फेंकने पे जमीन पे ही क्यों गिरती है, तो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण गिरती है। न्यूक्लियर Force दोस्तों, यह बल असंख्य ऊर्जा युक्त सूक्ष्म कणों एवं अणुओं एवं परमाणुओं के नाभिकीय में परस्पर आबद्ध रखता है। कोई भी ऑब्जेक्ट होगा ना तो वो आपको, आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में कि वो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बना है, तो वो जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं उसको हम न्यूक्लियर Force कहते हैं। जब यह परस्पर विखंडित किया जाता है तब ये प्रतिक्रिया के रूप में एक बल निर्णय करते हैं। नाभिकीय बल गुरुत्वाकर्षण बल एवं विद्युत बल से कई गुना शक्तिशाली होता है। ठीक है, न्यूक्लियर Force एवं न्यूक्लियर अटैक, न्यूक्लियर Force क्या होता है, बहुत शक्तिशाली होता है। जब इसे फूटता है, जब ब्लास्ट होता है तो ज़्यादा खतरा करता है, इसका रिएक्शन जो होता है वो ज़्यादा खतरनाक होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं मस्कुलर, मस्कुलर मतलब आप अपने मसल्स जो ताकत लगाते हैं। मनुष्य, पशु एवं अन्य जंतुओं द्वारा कार्य करने के लिए अपने अपने शरीर में जो बल लगाया जाता है उसे पेशीय बल या मस्कुलर Force कहते हैं। खिलाड़ियों में इस बल का विकास विभिन्न क्रियाएं कराकर विकसित किया जाता है। घोड़ा, कुत्ता एवं शेर पेशीय बल की अधिकता होती है। उदाहरण, फुटबॉल खेलते समय पैरों से ठोकर मारने से पेशीय बल का प्रयोग होता है। जो आपके मस्कुलर Force आप जो लगाते हैं बॉडी से, उस तरह के बल को क्या कहते हैं, पेशीय, मतलब पेशीय Force, पेशीय बल यानी कि मस्कुलर Force कहते हैं। तो ये कुछ टाइप्स है, इसको आपको ध्यान में रखना है। So the last second last दो जो टाइप्स है उसको देख लीजिए। इलेक्ट्रिक Force, ठीक है, विद-, विद्युतीय बल प्लास्टिक की किसी वस्तु को रगड़ने, जैसे आप कंघी ले लीजिए, कंघी को ऐसे रगड़िए या फिर पेन से भी, और फिर उसको आप वो करिए, क्या कहते हैं, पेपर, पेपर से चिपकाइए तो पेपर आपका ऐसे चिपकने लगेगा। ठीक है, तो ऐसे कंघी या प्लास्टिक पेन लीजिए, उसे सूखे बालों में थोड़ी देर के लिए रगड़िए, इसे कागज़ से छोटे छोटे के पास ले जाइए, कुछ कागज़ के टुकड़े इसमें क्या होंगे, आकर्षित होंगे। ठीक है, पेन कागज़ के टुकड़ों पर बल लगाते हैं। कहने का मतलब जब दो आयन के बीच में जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस के बीच में जो Force लगते हैं उसे हम इलेक्ट्रिक Force कहते हैं। ये नाइन्थ या टेंथ क्लास की चीज़ है, बट आपको जानना है कि बच्चों को समझाना है कि इलेक्ट्रिक Force क्या होता है और उससे ये प्रैक्टिकल करा देना है। The last but not the least, ठीक है, अभी जब आप सवाल देखेंगे ना कि deled में आपसे कैसा सवाल पूछा है तो डाउट और क्लियर हो जाएगा। लास्ट फोर दोस्तों, फ्रिक्शनल Force का मतलब फ्रिक्शन Force, जब आप किसी वस्तु को अपनी तरफ खींचते हैं तो अपनी सतह पे जिस सरफेस पे आप उस प्रोडक्ट को खींच रहे हैं ना, वो सरफेस उस प्रोडक्ट के बीच में एक अपोजिट डायरेक्शंस में क्या लगाता है, फ्रिक्शन Force लगाता है। वैसे जब आप साइकिल चलाते हैं ना तो साइकिल के टायर और पहियों के बीच में अपोजिट डायरेक्शन में जो Force लगता है उसे फ्रिक्शनल Force कहते हैं। तो जब किसी सतह पर हल्की भारी वस्तु किसी समतल या अनंत तल पर लुढ़काया या खींचा जाता है, उस वस्तु की गति के विपरीत दिशा में एक सक्रिय बल काम करता है, जिसे हम घर्षण बल कहते हैं, फ्रिक्शन Force कहते हैं। इस ऑब्जेक्ट को आप इधर खींचेंगे तो जमीन इसकी तरफ एक पीछे की तरफ क्या लगाएगी, फ्रिक्शन Force लगाएगी, घर्षण बल लगाएगी। तो बस इतना ही आपको जानना था इस पूरे में, ज़्यादा कुछ नहीं जानना था, ठीक है। अब वन बाई वन सवाल आप करते जाएंगे, अगर सारे सवाल आप कर लेंगे इसका मतलब ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया है। गति के नियम किसने दिए थे भाई, किसने दिए थे बताइए? डाल्टन ने, न्यूटन ने, आर्किमिडीज ने या डीवी ने? जॉन डीवी कहाँ से आ गए इसमें? न्यूटन ने दिए थे। तो यहाँ पे आपका एक सवाल यहाँ पे बन के आ गया। जब कोई गति सरल रेखा में चलती है तो वो गति क्या कहलाती है? सरल रेखा में जाएगी तो उसे हम कहेंगे रेखीय गति, ठीक है, रेखीय गति कहेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? स्पीड का फॉर्मूला मैंने बताया था, चार बराबर स्पीड का डिस्टेंस अपॉन में टाइम, दूरी बटा समय। तो चार स्पीड डिस्टेंस बाई टाइम, दूरी बटा समय, ठीक है, करेक्ट, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। टाइप्स ऑफ Force, एक समान, हाँ, औसत, जी हाँ, असमान, ये तीनों, तो क्या हो जाएगा? ये तीनों हो जाएंगे टाइप्स ऑफ Force, ओके। ये देखो तीनों हो जाएंगे, बहुत अच्छा। मनुष्य, पशु एवं जंतुओं द्वारा कार्य करने के लिए अपने शरीर में जो मस्कुलर है ना, जब जो अपने शरीर से Force लगाते हैं, नाभिकीय, पेशीय बल, चुंबकीय बल, गुरुत्वाकर्षण। सही जवाब क्या हो जाएगा? सही जवाब आपका हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा आपका, हाँ, पेशीय बल, मस्कुलर Force. नेक्स्ट, सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी की गति कहलाती है वृत्तीय गति, घूर्णन गति, रेखीय गति, दोलन गति। क्या कहलाती है भाई? वृत्तीय गति कहलाती है, सर्कुलर मोशन कहलाती है, करेक्ट, मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया था। हाँ, गति के प्रकार वृत्तीय गति है, रेखीय गति, ये उपरोक्त सभी। क्या है भाई? उपरोक्त सभी। समझ आ गया, बहुत अच्छा। तो बस इस तरीके से आपसे सवाल पूछेगा। I hope कि आपको समझ आया होगा। बल को परिभाषित करिए, गति कितने प्रकार के होते हैं, वृत्तीय गति किसे कहते हैं, किसी गतिमान वस्तु की दिशा परिवर्तन कैसे किया जा सकता है बल लगाकर, चाल की परिभाषा, स्पीड की आपको डेफिनेशन बतानी है। नेक्स्ट, गति के समीकरण जो मैंने तीन बताए थे, दैनिक जीवन में फ्रिक्शंस का क्या Force है, घर्षण बल का क्या महत्व है, ये आपको बताना है। स्पीड को आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है, स्पीड की विवेचना करनी है। घूर्णन गति किसे कहते हैं, उदाहरण सही समझाइए। बल को परिभाषित करते हुए बल के प्रकार लिखिए। तो ये वो सारे सवाल हैं जो आपसे बता दिए गए और इसी में से एक सवाल आपको जरूर पूछेगा आपके deled में, ठीक है। तो चलिए बस, बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। तो इस तरीके से आपका थर्ड क्लास में फिफ्थ यूनिट कंप्लीट हुआ। मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, ठीक है। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े हैं चैनल सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइएगा और अपने अन्य दोस्तों को शेयर करिएगा। घबराइए मत, इसी तरीके से आप देखते हुए चलिए। बस डेली अगर एक बार देख लेंगे ना तो आपका पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। तीन यूनिट हो चुके हैं, तीन वीडियो हो चुकी, दो से तीन और वीडियो आएंगे और पूरा आपका Science चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। सो बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।